Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND REACTIONS पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की अपोजिशन पार्टी के लीडर मौलाना फजलुर रहमान ने पार्लियामेंट में खड़े होकर भारत की जम के तारीफ की है। तो इसी मुद्दे पे आप देखेंगे Arzoo kazmi जी का बड़ा ही मजेदार रिएक्शन। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय भारत।
वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं हमेशा की तरह Arzoo kazmi और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम चलें न्यूज की तरफ, हमेशा ही की तरह आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिस जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बात करेंगे सबसे पहले पाकिस्तान की, बात करेंगे सबसे पहले आज हम मौलाना फजलुर रहमान की। जी हाँ, मौलाना साहब को भी अक्सर लोग जानते ही हैं और अगर नहीं जानते तो जान जाएंगे। और मौलाना साहब जो हैं वो आ, बहुत एक्टिव किस्म के रिलीजियस पार्टी के जो हैं वो मेंबर हैं, हेड हैं। और उसके बाद आ, सबसे बड़ी बात ये कि जो भी पार्टी जीतती है पाकिस्तान में इलेक्शन में, यानी जिसको भी लाया जाता है, मौलाना साहब उसके साथ हो जाते हैं। इस बार बस एक फर्स्ट टाइम मैं देख रही हूँ कि मौलाना साहब जो है वो कुछ नाराज नाराज से नजर आ रहे हैं और मौलाना साहब ने पीएमएलएन का साथ नहीं दिया और अब वो कह रहे हैं कि जी पीटीआई को प्रोटेस्ट के लिए भी परमिशन मिलनी चाहिए और पीटीआई के साथ मौलाना साहब जो है वो इस वक्त दिखाई दे रहे हैं। साथ ही मौलाना फजलुर रहमान का कहना ये है कि जो आपके मातहत होने चाहिए थे वो आज हमारे आका बने हैं, आज हम उनके हुक्म पे चल रहे हैं। हाँ है, मुझे लगता है मौलाना साहब ये एजेंसीज और आर्मी को कह रहे हैं, आ, ऐसा ही लगता है। मेरा ख्याल है मौलाना साहब जो हैं वो हाफिज साहब की बात कर रहे हैं, लेकिन बात सर ये कि इनको हमारा मातहत होना चाहिए था, हम इनके मातहत हैं, मतलब इनको हमारे हमारी बात सुन के काम करना चाहिए था, लेकिन हम इनके ऑर्डर्स जो है फॉलो कर रहे हैं, ये कहना है जी मौलाना साहब का। लेकिन मौलाना साहब ये तो पिछले लास्ट 76 ईयर से होता चला आ रहा है, आपको आज जाके पता लगा है। इनसे पहले बहुत सी जो है वो आर्मी चीफ्स आए, इनसे पहले बहुत सी एजेंसी के बहुत से हेड आए और बहुत कुछ हुआ, तो तब तो मौलाना साहब आप कुछ नहीं बोले। और हमने तो ये भी सुना है कि आपके ना थोड़ा मतलब हेलो हाय है आजकल, पता नहीं क्यों आप नाराज नाराज दिखाई दे रहे हैं, शायद कोई सीट नहीं दी आपको, इस वजह से शायद आप इलेक्शन में आपको हरा दिया गया, आपको आने नहीं दिया असेंबली में, कोई इस तरह की बातें मुझे लगता है। लेकिन खैर ऐसा मेरा अंदाजा है और आपको तो पता है ना कि अंदाजे गलत भी हो सकते हैं। लेकिन खैर मौलाना साहब कुछ और भी कह रहे थे आज असेंबली में खड़े होकर, मौलाना साहब ने तो जी हला लाला मचा दी। और हम आपको सुनवाते हैं कि मौलाना साहब ने क्या कहा।
हिंदुस्तान और हम एक ही दिन में आजाद हुए।
पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सुबह आठ बजे दिल्ली में लॉर्ड माउंटबेटन ने इंडिया के गवर्नर जनरल का हल्फ उठाया और कराची में कायद आजम मोहम्मद अली जिन्नाह ने हल्फ उठाया। एक ही दिन हम आजाद हुए। आज वो दुनिया की सुपर ताकत बनने के ख्वाब देख रहा है और हम दिवालियापन से बचने के लिए भीख मांग रहे हैं कि डिफॉल्ट न हो जाए हम लोग। ये किसके हाथों, कौन जिम्मेदार है उसका? घूमते फिरते फिर आएगी बात सियासतदान जिम्मेदार, हुकूमत।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी का रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा। मैं आपको बता दूं, मौलाना फजलुर रहमान वही शख्स हैं जिनको पाकिस्तान में कश्मीर का रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया था, यानी कि जब भी भारत से कश्मीर पर बात होगी तो मौलाना फजलुर रहमान को ही आगे किया जाता था। और आज वही मौलाना है जो कि खुद पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कह रहे हैं कि भारत तो कितनी आगे निकल गया और हम आज भी कटोरा लेके लाइन में खड़े हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दे और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।